हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं surender.singh आज आप सभी पीएफ मेंबर के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आज हम आपको बताएंगे यदि आप अपने यूएन का password bhul gaye हो तो आप घर बैठे अपने मोबाइल की सहायता से सिर्फ एक से दो मिनट के अंदर किस प्रकार से अपना password पता कर सकते हो। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों आगे मैं वीडियो में बताता हूँ। दोस्तों आपका password जब ही पता किया जा सकता है जब आपका यूएन नंबर एक्टिवेट हो, ये पहली चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक दोस्तों, दो दूसरी चीज़ क्या है कि आपका जो भी आधार कार्ड है, है वो आपके पास रखना है। जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप अपने password को पता कर सकते हो या password को चेंज कर सकते हो। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों आगे वीडियो में बताने से पहले बताना चाहता हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करना, ताकि मैं आपको इस प्रकार की हेल्प वीडियो लाता रहूँ। तो दोस्तों अब मैं आगे आपको मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ।
तो पीएफ का password change करने के लिए सबसे पहले आपको ईपीएफओ के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। वहाँ आकर आपको यहाँ पर देख सकते हैं Forgot password लिखा हुआ है, इसको आपको दबाना होगा। दबाने के बाद दोस्तों आपका जो भी यूएन नंबर है वो यहाँ पर फिल करना है और कैप्चर कोड को यहाँ पर फिल करना होगा। दोस्तों ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो भी आपका यूएन नंबर है वो एक्टिवेट होना ज़रूरी है, तभी आप यहाँ से password को चेंज कर सकते हो। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपना यूएन नंबर और कैप्चर कोड फिल करके मिलता हूँ आपसे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको जैसे ही आपने यूएन नंबर और कैप्चर कोड फिल कर लिया है, उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर दबाना होगा। ठीक है दोस्तों, सबमिट पर दबाने के बाद दोस्तों फिर से आप पर आपको कुछ डिटेल मांगेगा। डिटेल में आपको अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ये तीनों चीज़ आपको यहाँ पर फिल करनी है। ठीक दोस्तों, तो मैं यहाँ पर आपको फिल करके मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसमें अपना नाम, date of birth, gender fill कर लिया है। दोस्तों जो भी नाम, डेट ऑफ बर्थ होगा उसी को आपको फिल करना है, जो आपके आधार कार्ड में और पीएफ अकाउंट में है वही आपको सेम यहाँ पर फिल करना होगा, तभी आपका password change हो पाएगा। ठीक दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई पर आपको दबाना है। वेरीफाई पर आपने जैसे ही दबाया दोस्तों, इसमें आपको कैप्चर कोड और आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पर फिर से फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो मैं यहाँ पर आपको दोनों चीज़ फिल करके मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैंने इसमें अपना आधार कार्ड नंबर, कैप्चर कोड दोनों चीज़ फिल कर लिया और चेकबॉक्स पे दबाते हैं। चेकबॉक्स पे दबाने के बाद दोस्तों फिर से आपको वेरीफाई पे दबाना होगा। वेरीफाई पे दबाने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है, उसके बाद आपको फिर से नीचे चलना है। आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो डिटेल वैलिडेट हो गई है। तो दोस्तों जो, जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसको यहाँ पर आप फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो मैं उसमें मोबाइल नंबर फिल करके आपसे मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसमें जो भी आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक था वो यहाँ पर फिल कर दिया है और फिर से चेक बॉक्स पे दबाना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे दबाना होगा। अब जो भी आपके नंबर डाला है उस, यदि वो आधार कार्ड से लिंक है दोस्तों तो उस पर ओटीपी जाएगा। ठीक दोस्तों, उस ओटीपी को अब यहाँ पर आपको फिल करना होगा। उसके साथ ही आपको एक कैप्चर कर, एक कैप्चर कोड दिया हुआ है उसको भी यहाँ पर फिल करना है। ठीक दोस्तों, तो मैं आपको फिल करके मिलता हूँ।
ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसमें कैप्चर कोड और ओटीपी यहाँ पर दोनों चीज़ को फिल कर दिया। उसके बाद फिर से वेरीफाई पर आपको दबाना होगा। दोस्तों वेरीफाई पर दबाने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है। उसके बाद आपको फिर से नीचे चलना है और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका न्यू password आपको क्या डालना है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जो भी आपका password होगा उसमें एक तो मिनिमम सात कैरेक्टर होने चाहिए, वन कैपिटल लेटर होना चाहिए, वन स्मॉल लेटर होना चाहिए, एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए और दो डिजिट होने चाहिए। ठीक दोस्तों, मैक्सिमम लेंथ उसकी बीस होनी चाहिए। ठीक दोस्तों, ये चीज़ आपको ध्यान करके आपको यहाँ पर अपना password सेट कर देना है। ठीक दोस्तों, तो मैं यहाँ पर न्यू password में फिल करता हूँ, उसके बाद दोबारा से कंफर्म password पर दोबारा फिल करता हूँ। ठीक दोस्तों, ठीक दोस्तों, मैंने दोनों बार password को यहाँ पर फिल कर दिया है। अब सबमिट पर दबाते हैं। सबमिट पर दबा, ठीक दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है password change सक्सेसफुली। ठीक दोस्तों, तो आपका जो भी password है वो चेंज हो गया है। अब आपको लॉगिन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक दोस्तों, दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लग, दोस्तों यदि आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे आप मेरे Instagram Instagram आईडी है उस पर मैसेज करके मेरे से पूछ सकते हैं। इसके साथ ही मेरा WhatsApp नंबर है, दोनों चीज़ मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगी। वहाँ देखकर मेरे को वीडियो व्हाट्सअप और Instagram आईडी दोनों पर मैसेज करके मेरे से पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।